तो गाइज़ यहाँ पे तैयारी हो रही है लंच की। मैंने जो मसूर होती है ना काली वाली, वो उबालने के लिए छोड़ दी है। अब इसका जो मतलब उबल गई है, बट प्रेशर देखिए अभी बना हुआ है। उसके लिए मैंने तैयारी की है। आज मैं कच्चे आम वाली जो है मसूर की दाल बना रही हूँ। बहुत टेस्टी लगती है, खट्टी खट्टी सी। जब ये मतलब आम डलते हैं ना, और मेरे हस्बैंड को ये दाल बहुत ज़्यादा पसंद है। साथ में मैंने एक बड़े टमाटर को यहाँ पर जो है कद्दूकस कर लिया था, एक मिर्च ली है, थोड़ी एक छोटी सी प्याज। तो ये सब इसकी मैंने तैयारी की है। साथ में ही आटा लगा के भी छोड़ दिया है, चावल भिगा कर छोड़ दिए हैं। तो जब तक इसका प्रेशर रिलीज़ होता है ना, मैं बनाने वाली हूँ समर के लिए एक ड्रिंक जो कि बहुत ईजी है। तो चलिए देखते हैं क्या जो है मैं ड्रिंक बनाने वाली हूँ।
तो Hello Everyone, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो मैं जो ड्रिंक बनाने वाली हूँ ना, वो है सिकंजी। और ये ना मतलब मैं, मेरी खुद की जो है कोई रेसिपी नहीं है, मैंने यूट्यूब पर ही ये देखा था। एक यूट्यूबर है जिन्हें कि मैं फॉलो करती हूँ और वो मतलब उन्हें देखकर ना मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट होती हूँ। तो उन्हें, उन्होंने ही ना ये शेयर किया था। I hope आप में से भी काफ़ी सारे लोगों ने ये वीडियो I think देखी होगी उनकी। तो मैं बस वही सिकंजी का जो है ना एक मिक्सचर रेडी करके रख रही हूँ जो कि बहुत आसान होगा जब भी आपको सिकंजी पीने का मन करेगा गर्मियों में। तो उसके लिए जो है ना मैंने यहाँ पर आधा किलो नींबू लिए थे और इनको जो है ना मैं कट कर रही हूँ। कट करने के बाद इनको जो है ना इनका जो रस है वो मुझे निकालना है। तो आ, मैं ना जो नींबू है ये तो काफ़ी पहले ले आई थी जब सब्ज़ी लेने गई थी मैं, बट मेरी जो बोतल है ना वो नहीं आई थी अमेज़न से और मुझे जो है ना कांच की बोतल में ही ये लिक्विड भर के रखना था। तो बस उसी की वजह से ना मैंने फिर ये नींबू फ्रिज में स्टोर कर दिए थे। तो आज जो है जो बोतल आ गई थी तो मैंने ये बना लिया और अभी जो है ना नींबू का रस तो मैंने निकाल लिया था, उसको एक साइड रख दिया है। तब तक जो है ना दाल का जो प्रेशर था वो रिलीज़ हो गया था, तो मैं यहाँ पर दाल बनाने लगी थी क्योंकि साथ में ही जो है ना मुझे खाना भी बनाना था। तो यहाँ पर बस दाल बना रही हूँ, सिंपल सा तड़का जो है ना मैं दाल में लगा रही हूँ, जैसे कि लगाते हैं नॉर्मली वही सब तड़का है जीरे का और प्याज का। थोड़ी सी हींग भी डाल दी थी और ये सब मतलब प्याज वगैरह को भून लेने के बाद मैंने इसमें जो है टमाटर और जो मसाले होते हैं जैसे हल्दी मिर्च वो डाल दी थी। और आज मैंने एक हरी मिर्च भी जो है ना काट कर इसमें डाली थी क्योंकि हरी मिर्च का टेस्ट भी जो है ना इस दाल में काफ़ी अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पर जो है ना मैंने टमाटर वगैरह सब रख दिए थे और मसाले भी जो है ना मेरे अच्छे से पक गए थे। तो यहाँ पर बस मैंने इसमें दाल ऐड कर दी है और अभी इसी टाइम पर जो है ना मैं, मुझे इसे जितना मतलब लिक्विड ही रखना है पानी डालूँगी, क्योंकि ये जो मसूर की दाल होती है ना वो रखने के बाद थोड़ी सी जो है ना आ, मतलब गाढ़ी हो जाती है। तो मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया है थोड़ा सा और इसी टाइम पर यहाँ पर जो कच्चे आम मैंने काट के रखे थे ना वो यहाँ पर ऐड कर देती हूँ। तो इस तरह से कच्चा आम डालकर दाल बनाएंगे ना, आप कोई सी भी दाल में डाल सकते हैं, सभी में जो है ना कच्चे आम का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और गर्मियों में तो ये मतलब इस टेस्ट की जो दाल होती है ना वो खाने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पर दाल पकने के लिए मैंने रख दी है, ढककर छोड़ दी है। और दूसरी साइड चलते हैं अब हम अपनी शिकंजी का जो है मिक्सचर बनाने के लिए। तो यहाँ पर जो है ना मैंने एक ये भगोना ले लिया है अपना और इसमें मैंने आधा लीटर पानी डाला है। और आधा लीटर पानी में उन्होंने एक किलो जो है चीनी बताई थी, तो मैंने एक किलो जो चीनी है ना उसका पैकेट मंगाया था, क्योंकि मैं ब्राउन शुगर यूज़ करती हूँ। तो फिर मैंने ये जो है ना वाइट शुगर मंगाई थी, उसको मिक्स इसमें मतलब पानी में डाल दिया है। और अभी जो है ना हमें इसको तब तक पकाना है जब तक कि जो चीनी है ना वो सारी इसमें मतलब मिक्स हो जाए, पानी में सब घुल जाए अच्छे से। तो इसको बस चलाकर मैं फिर दूसरी साइड अपने खाने वगैरह की तैयारी करने लगी थी, क्योंकि अभी चावल भी बनाने थे, रोटी भी बनानी थी। तो एक साइड जो है दाल पक रही थी, दूसरी साइड मेरी शिकंजी का जो पानी था वो पक रहा था। और यहाँ पर कुकर में ना मैं जिसमें मैंने दाल बनाई थी उसी में मैंने चावल डाल दिए हैं पकने के लिए। तो चावल भी बन जाएंगे और फिर जब दाल अच्छे से पक जाएगी तो तब मैं जो है रोटियां वगैरह बना लूँगी। तो इस तरह से बस लंच टाइम पर जो है ना मैं, क्योंकि मेरे तीन बर्नर वाली गैस है ना तो काफ़ी इजी हो जाता है काम करना। आ, मतलब जब मेरे हस्बैंड ऑफिस जाते थे ना तब तो मुझे इस अपने गैस स्टोव का इतना ज़्यादा मतलब फ़ायदा होता था ना, इतनी हेल्प मिलती थी, क्योंकि उनको जो है रोटी चावल दाल सब्जी सब बना कर देनी होती थी। तो सुबह में जो है ना तीनों जो बर्नर थे वो मेरे बिज़ी रहते थे। और इस बर्नर के बारे में ना, मतलब इस गैस स्टोव के बारे में, सॉरी बर्नर बोल रही हूँ, गैस स्टोव के बारे में जो है ना मुझे एक कमेंट भी आया था। तो इसे यूज़ करते हुए ना मुझे पाँच से छः साल हो गए हैं, बट मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगता है ना ये, इसकी साइन जो है ना वो अभी तक बिल्कुल बरकरार है। तो देखिए उधर बस सारी चीज़ें हो रही थी, चावल भी यहाँ पर ये बोतल मैंने आपके साथ शेयर की थी ना कि अमेज़न से मंगाई थी। तो एक बोतल तो मैंने वॉश कर ली थी जिसमें कि मैं ये जो शिकंजी वाला मिक्सचर है वो भरूंगी, बट ये जो तीन थी ये मैंने वॉश नहीं की थी। तो अभी जो है रोटी मतलब बनाने में थोड़ा सा टाइम था, तो मैंने सोचा चलो हाथ के हाथ जो है ना इन तीनों बोतल्स को भी वॉश करके रख देती हूँ, क्योंकि एक बोतल में मैं रखूँगी भरकर पानी फ्रिज में, कभी ज़रूरत पड़ जाती है, पीते तो हम मटके का ही पानी है। और जो दो बोतल बचेंगी उनका देखते हैं, उन्हें या तो मैं फ्रिज में ऐसे ही रख दूँगी या कोई और चीज़ कुछ बनाया तो वो फिल करके रख दूँगी। तो बस इन सबको जो है ना मैं फटाफट से वॉश कर लूँगी और वॉश करने के बाद इनको जो है ना मैं थोड़ी देर सूखने के लिए छोड़ दूँगी। तो ये अच्छे से जो है ना सूख जाएंगी। और इस टाइम पर जो है ना मतलब मैं जैसे दाल वगैरह बन रही है और चावल बना है तो इस टाइम पर मैं अपने वो छोटे छोटे काम कर लेती हूँ जो कि मतलब ज़रूरी हो जाते हैं करने। तो जैसे ये बोतल है, इनको मैं अभी वॉश करके रख दूँगी, तो इनकी मुझे ज़रूरत भी पड़ेगी अभी एकदम बाद में। तो जब तक मुझे ज़रूरत पड़ेगी तब तक जो है ना सारी जो है ड्राई हो जाएंगी। और देखिए एक बोतल में मैंने पानी भर कर भी जो है रख लिया था एक साइड, अभी इसको फ्रिज में रखूँगी। और दूसरी साइड हमारा जो चीनी थी ना वो अच्छे से मिक्स हो गई थी पानी में। तो इसी टाइम पर हमें जो नींबू का रस था ना वो इसमें मिला देना है और गैस को कर देना है बंद। और जब ये मिक्सचर ठंडा हो जाएगा तब हमें इसको जो है बोतल में फिल करके रखना है। तो अभी देखिए बस जो पानी की बोतल है उसको मैं फ्रिज में रख दूंगी। और फ्रिज में ना सच में मतलब कहीं गेट में ना स्पेस नहीं मिल रहा था, सारे जो वो है ना रैक सब फुल थी। तो फिर मैंने जहाँ पर ये खजूर रखी हुई थी ना इस उसकी साइड जो है बोतल को शिफ्ट किया थोड़ा सा। और अभी तो इसमें शिकंजी वाली बोतल भी आनी है, तो देखते हैं कहाँ पर उनको जो है मैं लगाऊंगी। तो बस इस तरह से जो है ना मैंने पानी की बोतल रख दी और अब जो है ना अपने आगे के कामों की तरफ चलेंगे। तो फिर आ, हाँ मैंने शायद आपके साथ एक बात शेयर नहीं की है आ, कि आ, जो है मैंने डुग्गू का यहाँ पर सोसाइटी में ही ना समर कैंप लगा हुआ है, तो वहाँ पर उसको भेजना स्टार्ट किया है। तो डुग्गू जो है टू थर्टी तक आता है, उसको मुझे लेने जाना पड़ता है। तो अभी बस मैं उसको लेकर ही आई थी और जो मेरा मिक्सचर था ना वो ठंडा हो चुका था, तो मैंने सोचा चलो उनको जो है ना बोतल में फिल कर देती हूँ। तो ये जो मैंने मिक्सचर बनाया था ना ये मेरी जो है ना मतलब डेढ़ बोतल बना था ये, क्योंकि ये जो बोतल है ना वो सेवन फिफ्टी एम एल की है। तो यहाँ पर एक बोतल मेरी जो है भर चुकी थी, अब दूसरी बोतल जो है ना मैंने फ्रिज में रख दी थी, तो मैं उसको फ्रिज में से निकाल कर लाऊंगी और दूसरी वाली बोतल को भी जो है भर कर रख दूँगी। और इसे जो है ना आ, उन्होंने बताया था कि इस मिक्सचर को आप ना डेढ़ से दो महीने तक यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे गेस्ट वगैरह घर पर आएँ या आप कभी कभी मन करे ना शिकंजी पीने का, तो हमें थोड़ा सा आलस आता है ना कि कौन चीनी घोले और कौन मतलब ये सब करे, बट अभी इससे जो है ना शिकंजी बनानी बहुत इजी हो जाएगी। बस थोड़ा सा काला नमक डालिए, जीरा पाउडर डालिए, पुदीने की पत्ती डालिए और आपकी जो शिकंजी है ना वो रेडी। चीनी घोलने का कोई झंझट ही नहीं है, क्योंकि शिकंजी बनाने में सबसे ज़्यादा टाइम जो है ना चीनी घोलने में ही लगता है। तो बस मैं यहाँ पर जो है ना ये फिल कर ही रही थी कि अचानक से देखिए इतनी ज़ोर से आंधी आई, धूल वाली आंधी। लग रहा था बारिश होगी बट बारिश तो हुई नहीं और धूल भरी आंधी चल रही थी इतनी कि सारे घर में जो है ना धूल धूल कर दी थी। तो ये जो टाइम था ना वो मैं डुग्गू को लेकर आई थी तो ढाई या पौने तीन बजे का टाइम रहा होगा जब आंधी आई थी। और अभी टाइम है शाम के साढ़े चार या पौने पाँच होंगे। अभी तक जो वेदर है मतलब आंधी वगैरह आकर मतलब जा चुकी थी। और यहाँ पर मैंने डुग्गू के लिए गर्म किया था दूध और उसको आज दूध के साथ ना मैं बेसन का लड्डू दे रही थी।
तो डुगू समर कैंप में जाता है ना, तो आज उनके समर कैंप का फर्स्ट डे था, तो मैम ने जो है ना ये फ़ोटो फ्रेम बनवाया था ग्लिटर शीट की हेल्प से और जो आइसक्रीम वाली स्टिक होती है ना उनकी हेल्प से। तो काफ़ी अच्छा लग रहा था, सब बच्चों ने बनाया था ये, तो सबको मतलब घर पर भेजा था मैम ने। तो मैंने इसको यहाँ पर रख दिया और फिर से आ गई हूँ किचन में, क्योंकि मुझे बनानी थी चाय अपने और हस्बैंड के लिए। तो यहाँ पर चाय बनाऊँगी और आ, मतलब आंधी आई थी ना तो थोड़ा सा वेदर ठीक सा हो गया था, आ, मतलब ठंडी ठंडी सी हवा आ रही थी, तो बस इसलिए चाय पीने का मन भी कर रहा था। तो यहाँ पर चाय आ, मतलब चीनी पत्ती सब डल गई है और अभी बस चाय बन जाएगी, तो फिर थोड़ी देर बैठकर मैं चाय पीऊँगी आराम से, क्योंकि एक ही यही टाइम होता है जब थोड़ा सा जो है ना रिलैक्स होती हूँ मैं। डुगू चला जाता है पार्क में खेलने के लिए और आज ना वो जब पार्क में गया तो वो दूध भी नहीं पी कर गया, मतलब उसे ना उसको ये दिख जाए ना कि उसके फ्रेंड्स आए हैं तो फिर वो घर पर नहीं रुकता है। तो आज वो दूध भी नहीं पी कर गया तो, तो फिर उस दूध को जो है ना मुझे चाय में डालना पड़ा। और यहाँ पर देखिए मेरी चाय कितने अच्छे से जो है बॉईल हो गई है और अभी बस इसको जो है ना छान लूँगी और फिर मैं बैठूँगी थोड़ी देर जो है चाय को इंजॉय करने के लिए। तो मैं ना चाय लेकर ही आई थी कि एक पार्सल आया था, ये मीशो से आया था, मैंने कुछ मंगाया था। तो अभी जो है ना मैंने ये आया, तो जैसे ही पार्सल आता है ना मुझे बस ये रहता है कि एकदम से ना खोल के देख लूँ। तो कौन कौन है जिसे जो है ना पार्सल हाथ के हाथ खोलने में मज़ा आता है, मतलब मुझसे वेट नहीं होता है कि मैं इसको थोड़ी देर रखा रहने दूँ। तो मैंने चाय छोड़ी और इस पार्सल को खोल कर देखा, तो इसमें जो है ना मैंने ये फेक प्लांट मंगाया था। तो इसको जो है ना उन्होंने इतना ज़्यादा मतलब इतनी पॉलीथीन में पैक कर रखा था ना कि इसको खोलना मतलब मुश्किल हो गया था। फिर मैंने सीज़र की हेल्प से उसको कट किया। तो ये इस तरह का प्लांट था। पिक्चर में थोड़ा लाइट कलर था बट रियल में ना ये थोड़ा डार्क था। वैसे क्वालिटी तो ठीक थी प्राइस अकॉर्डिंग, बट मुझे लाइट कलर वाला चाहिए था क्योंकि लाइट कलर में ना ये ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और चाय को थोड़ा सा मतलब आराम से पिया मैंने। उसके बाद शाम का टाइम हो गया था तो मैं आ गई थी किचन में। ये जो ऑयल मंगाया था मैंने, जो मेरा कुकिंग ऑयल है, ये सरसों का ऑयल है, वो ख़त्म हो चुका था। तो ये बोतल मंगाई थी ना, तो मेरी जो ये ऑयल वाली बोतल है ना, जो ग्लास वाली, इनको मैंने रात में ही क्लीन कर लिया था क्योंकि ये ना मतलब जो इनकी नोब वगैरह थी वो काफ़ी गंदी हो रही थी। तो मैंने सोचा कि चलो कल जो है तेल तो फिल करना ही है, तो मैं इन्हें वॉश करके रख देती हूँ। तो रात में रखी थी फिल करके, बट ये मॉर्निंग तक जो है ना मतलब सूखी नहीं थी अंदर तक, तो मैंने फिर इनको कुछ देर और छोड़ दिया था। इस टाइम पर ये पूरी ड्राई हो चुकी थी अंदर से, तो मैंने अब इसमें जो है ना अपना ऑयल फिल करके रख दिया है। और मेरी इन दोनों बोटल्स में एक लीटर ऑयल आ जाता है।
तो अभी देखिए शाम का टाइम होगा, अराउंड सिक्स थर्टी का टाइम होगा, तो वेदर काफ़ी अच्छा हो रखा था, बादल दिखाई दे रहे थे और काफ़ी ठंडी सी हवा चल रही थी इस टाइम पर। तो मतलब जब ठंडी हवा वगैरह चले ना, वेदर थोड़ा सा अच्छा हो तो किचन में जो है ना काम करने का मन भी लग करता है। और मुझे ना अभी एक मतलब ध्यान आया, एक कमेंट आया था मेरी, जिसमें मैंने आपके साथ शेयर किया था ना कि मैं गांव गई हुई थी, तो उसमें ना एक कमेंट आया था कि दीदी आप जब भी गांव जाते हो या आप अपनी ससुराल जाते हो तो आप व्लॉग वहाँ के क्यों नहीं शेयर करते हो। तो देखिए मैं मतलब इस बारे में मैं कुछ ज़्यादा कहना नहीं चाहूँगी कि मतलब मैं अपने ससुराल के व्लॉग क्यों नहीं शेयर करती हूँ। मतलब आप एक तो मेरे पास जो है ना पहले से ही, क्योंकि मैं गई थी सिर्फ दो दिन के लिए ही, तो इतना टाइम होता नहीं है कि जाकर आप व्लॉग वगैरह बनाओ। और देखिए सबकी ना अपनी प्राइवेसी होती है, मुझे नहीं पता कि मैं वहाँ पर व्लॉग बनाऊँगी तो किसी को अच्छा लगेगा या नहीं, तो इसलिए भी थोड़ा सा जो है ना मैं इग्नोर करती हूँ वहाँ पर जो है जाकर व्लॉग बनाने का। तो बस यही रीज़न था। तो मैंने सोचा कि मैं आप सबको बता दूं कि मैं, मैं क्यों नहीं वहाँ के व्लॉग शेयर करती हूँ, बाकी आप सब समझदार हैं ही। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो है ना दोपहर के जो धुले हुए बर्तन थे वो सब लगा दिए थे। और फिर मैंने आपके साथ शेयर किया था ना कि ये ग्लास जार भी मैंने मंगाए थे जिसमें कि मुझे अपना जो मसाले हैं ना वो फिल करने थे। तो मैं सारी चीज़ों को जो है ना पहले वॉश करती हूँ तभी यूज़ करती हूँ। तो इन, मुझे ध्यान नहीं रहा था इनको क्लीन करना, अभी अचानक से जो है मुझे दिख गए तो मैं इनको यहाँ पर क्लीन करने लगी थी। और यहाँ पर ना डुग्गू आ गया था, उसको लग रही थी भूख। मैंने जैसे आपको पहले बताया ना कि वो दूध पीकर नहीं गया था, तो वो कुछ मतलब मांग रहा था दूध, तो मैं उसको बोल रही थी कि अभी बस ये वॉश कर लूँ फिर तुम्हें दूध वगैरह देती हूँ। तो बस यहाँ पर जो है ना उसको मैंने फिर एक जो है जो बेसन का लड्डू देना मतलब वो खा, जिसने वो खाया नहीं था तो वही लड्डू मैंने उसको दिया। और फिर मैंने उसको बोला कि मैं तुम्हारे लिए चलो फटाफट से कुछ बना देती हूँ, तो उसने कहा कि मुझे पैनकेक खाना है। तो डुगू भी शायद पैनकेक काफ़ी दिन बाद मैं बना रही थी, आई थिंक जब से आई हूँ तब से तो मैंने उसको एक बार भी नहीं दिया। थोड़ा सा ही मिक्सचर बचा था पैनकेक का, सिर्फ इसमें एक ही पैनकेक बना था। और मुझे भी कुछ ऐसी ज़्यादा भूख थी नहीं, तो मैं अपने लिए यहाँ पर बना रही थी जो होते हैं नूडल्स, यिप्पी लेकर आई थी मैं। और मैं ये नूडल्स ना आई थिंक एक से डेढ़ साल बाद खा रही थी। मतलब आप यकीन नहीं करेंगे, मतलब एक डेढ़ साल तक जो है ना मैं, मैंने घर में ये नूडल्स, यिप्पी, मैगी वगैरह कुछ नहीं मंगाए थे, क्योंकि घर में होते हैं ना तो खाए जाते ही हैं। और ये मतलब सेहत के लिए अच्छी तो होती है नहीं, और हम भी ना कभी-कभी बस इसी चक्कर में आलस कर जाते हैं कि चलो मैगी खा लेंगे, खाना नहीं बनाते हैं। तो इस वजह से जो है ना मैं ये मंगाती नहीं थी। तो जब मैं यहाँ पर आई और डी मार्ट गई थी तो मैं डी मार्ट से ही लेकर आई थी। डी मार्ट गए हुए भी मुझे एक डेढ़ महीना हो गया है। और उसके बाद जो है ना आज मैं, मुझे जो है पैकेट अचानक से दिखाई दे गया था ग्रोसरी में, तो मैंने सोचा कि भूख ज़्यादा है नहीं, डुग्गू ने खा लिया है पैनकेक, तो मैं यहाँ पर बस यिप्पी बनाने लगी थी। तो मैं मतलब नूडल्स या यिप्पी वगैरह ऐसी कुछ चीज़ें बनाती हूँ तो उसको प्याज टमाटर में फ्राई करके बनाती हूँ। दो पैकेट बनाए थे क्योंकि फिर जब डुग्गू को पता चला ना कि मैं <laughs> ये नूडल्स बना रही हूँ तो उसने कहा मैं भी खाऊंगा। और यहाँ पर जो है ना हस्बैंड ने अपने लिए काढ़ा बनाया था एक, तो मैं उनको वो काढ़ा जो है छान कर देकर आई जब तक मैगी बन रही थी, मैगी सॉरी यिप्पी बन रही थी। और जो है ना हस्बैंड गए थे बाहर वॉक करने, तो वो खीरे वगैरह लेकर आए थे। तो बस यहाँ पर जो मेरी शाम थी वो एंड हो जाती है और हमने फिर नूडल्स वगैरह खाए, फिर बस डुग्गू को सुलाया और यहीं पर जो है ना मेरा आज का vlog एंड हो जाता है। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।